omshanti. तो कल हमने हेल्थ का क्लास चालू किया था, उसमें डायबिटीज़ का बेसिक कॉन्सेप्ट की डायबिटीज़ कैसे होता है और डायबिटीज़ का सिम्टम्स क्या होते हैं वो देखे हैं, और आ, उसका नेक्स्ट जो भी है वो आज देखेंगे डायबिटीज़ के कारण क्या-क्या हो जाता है, मतलब कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं, एंड डाइट, स्पेशली आज के क्लास में हम डाइट और एक्सरसाइज के बारे में भी देखेंगे। आ, तो कल हमने देखा है कि जो डायबिटीज़ होता है वो हमारे शरीर के अंदर जो पेट के पीछे पैंक्रियास एक ऑर्गन होता है, यहाँ आप देख सकते हैं पैंक्रियास जो है उससे इंसुलिन की उत्पत्ति होती है। जब वो इंसुलिन प्रोड्यूस होता है, उसकी उत्पत्ति होती है, तो जो हम खाना खाते हैं ना वो ग्लूकोज की तरह कन्वर्ट हो जाता है और उस ग्लूकोज को सेल्स के अंदर, कणों के अंदर इंसुलिन अंदर भेजता है ताकि वो शक्ति में कन्वर्ट हो जाए। आ, अभी डायबिटीज़ में क्या हो रहा है, इंसुलिन आ, कुछ प्रकार के डायबिटीज़ में इंसुलिन तो बनता है लेकिन वो संपूर्ण रीति से कार्य में नहीं आता है, मतलब वो काम में नहीं आता है। तो इसके कारण जो हम खाना खाते हैं वो हमारे सेल्स तक, कणों तक पहुंचता नहीं है, इसीलिए ब्लड में शुगर ज़्यादा दिखाता है। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं जो पहला है वहाँ पर इंसुलिन आ रहा है और इंसुलिन जाके सेल्स के ऊपर बैठ रहा है, है ना, इंसुलिन रिसेप्टर, तब वो ग्लूकोज जाके अंदर सेल्स मतलब कणों के अंदर जाके शक्ति बनता है। सेकेंड फिगर में आप देख सकते हैं टाइप वन डायबिटीज, इसमें इंसुलिन की उत्पत्ति ही नहीं होती है, मतलब उन मरीजों में इंसुलिन की प्रोडक्शन नहीं होती है। तो क्या होता है, इंसुलिन अगर नहीं है, मतलब एक दरवाज़ा है और अगर चाबी नहीं है तो दरवाज़ा हम खोल नहीं सकते, तो इंसुलिन चाबी की तरह है, अगर चाबी ही नहीं बन रहा है तो दरवाज़ा खुलेगा नहीं, तो ग्लूकोज सारा ब्लड में ही रह जाएगा। और तीसरी आप देख सकते हैं कि इंसुलिन बन तो रहा है लेकिन वो जाके काम नहीं कर पा रहा है, मतलब चाबी है लेकिन चाबी जंग पड़ गया है, वो दरवाज़ा खोलने में आ, आ, ये प्रॉपर नहीं है, इसीलिए दरवाज़ा खुल नहीं रहा है। तो क्या हो जाता है, इससे भी ग्लूकोज रह जाता है ब्लड में। तो ये कारण है शुगर ज़्यादा होने का। तो कल हम ये सब देखे हैं कि किस कारण से डायबिटीज़ होता है, डायबिटीज़ में कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं। उन लोगों को ज़्यादा प्यास लग सकता है, ज़्यादा भूख लग सकता है, बार-बार पेशाब जाने का होता है, वजन घट सकता है, जो भी अगर कुछ घाव हो जाता है वो प्रॉपर हील नहीं होते हैं, हाथों में पैरों में झंझनाहट होती है, नहीं तो फिर सुन पड़ जाता है। तो ये सारे लक्षण डायबिटीज़ होने पर हो सकता है। ऐसे नहीं कि सभी होगा ही, किसी किसी को तो कुछ भी नहीं होगा। शुगर 400-500 रहता है लेकिन उनको एक भी शिकायत नहीं होती, इसलिए वो डॉक्टर के पास नहीं आते, ब्लड चेकअप नहीं करते। लेकिन किसी और चीज़ में, जैसे कि कुछ जनरल चेकअप में चले गए, तब पता चलता है कि उनको शुगर हो गया है। तो कल हमने देखा कि डायबिटीज़ में हम कैसे उसको प्रिवेंट करें। तो यहाँ एक चार्ट दिया गया है, इसको इंडियन डायबिटीज़ रिस्क स्कोर बोलते हैं। क्योंकि हमारे जो भी गाइडलाइंस होते हैं मेडिकल फील्ड में, जो भी गाइडलाइंस आते हैं कि आपको इस बीमारी में इस प्रकार से चलना है, मतलब इस प्रकार की दवाइयाँ देनी है, इस प्रकार की जांचें करनी है, ये जो भी होते हैं वो एक गाइडलाइंस आते हैं, यूजुअली अमेरिका से आता है या तो फिर यूरोप से आता है। लेकिन इस डायबिटीज़ के क्षेत्र में हमारे भारतवासी ही एक सर्वे किया है, क्योंकि हमारे इस भारत देश में सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ है। तो किस कारण हो रहा है, कौन से लोग हैं जिनको इसकी रिस्क है, मतलब ये फ्यूचर में ये डायबिटीज़ में जा सकते हैं। तो उस सर्वे में उन्होंने एक ऐसा चार्ट बनाया है जिसमें हम खुद देख सकते हैं कि मैं कितने रिस्क पे हूँ। भले आज के दिन में आपको शुगर नहीं है, डायबिटीज़ नहीं है, लेकिन ये रिस्क में आपको पता चलेगा कि फ्यूचर में आपको हो सकता है क्या, या तो फिर आप अपने परिवार वालों को भी बता सकते हैं कि आप इसका चेकिंग करो ताकि आपको पता चले कि आपको फ्यूचर में वो रिस्क है कि डायबिटीज़ आ सकता है क्या। तो इसमें कुछ चार चीज़ें लिए गए हैं। पहली है अपना उम्र, एज। जो थर्टी फाइव ईयर से कम है उनका स्कोर ज़ीरो है, जो थर्टी फाइव से फोर्टी नाइन तक है उनका स्कोर ट्वेंटी और पचास से ऊपर है उनका स्कोर थर्टी। तो इन तीन एज ग्रुप में मेरा एज कौन सा है उसका स्कोर आपको लिखना है। सपोज आपका एज पचास साल से ऊपर है तो आपका स्कोर तीस हुआ, तो तीस लिखना है। उसके बाद सेकेंड कैटेगरी है एब्डोमिनल ओबेसिटी, मतलब हमारा पेट का कितना, पेट का नाप अगर करेंगे तो कितना सेंटीमीटर्स में आ रहा है। इसमें भी फीमेल्स में, मेल्स में, भाइयों में अलग है, बहनों में अलग है। अगर फीमेल्स में मतलब बहनों में 80 सेंटीमीटर्स, 80 सेंटीमीटर से कम है तो उनका स्कोर ज़ीरो है। अगर उनका 90 सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो उनका स्कोर 20 है। उसी प्रकार मेल्स में, भाइयों में अगर आ, उनका स्कोर 90 परसेंट से कम है तो ज़ीरो स्कोर और 100 से ज़्यादा है। अगर आप नापेंगे एक टेप लेकर के आपके पेट का पूरा ऐसा सर्कल में अगर आप नापेंगे तो आपका कितना सेंटीमीटर्स आ रहा है, तो वो सेंटीमीटर्स आपको स्कोरिंग देगा। अगर आपका पेट का जो सरकमफ्रेंस नापेंगे और वो 100 से ज़्यादा है तो आपका रिस्क 20 हो जाता है। नेक्स्ट है फिजिकल एक्टिविटी कि हम कितना एक्सरसाइज करते हैं। तो इसमें है कि अगर हम रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं, मतलब पसीना छूटने जैसा एक्सरसाइज, ऐसा नहीं कि नॉर्मल टहलना एक्सरसाइज में नहीं आता है, अगर आपका पसीना छूट रहा है उस प्रकार की एक्सरसाइज कर रहे तो मतलब आपका स्कोर ज़ीरो है, क्योंकि आपका रिस्क कम हो रहा है। अगर आप नॉर्मल अपनी दिनचर्या की काम कर रहे, अपना ऑफिस का काम कर रहे, घर का काम कर रहे, तो आपका स्कोर टेन है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका बैठे बैठे ही काम होता है सारे दिन का, पूरा बिल्कुल ही चलना फिरना नहीं होता है, तो उनका स्कोर ज़्यादा हो जाता है, तो उनका स्कोर तीस में चला जाता है, no exercise at all. Then family history, आपके परिवार में किसी को भी शुगर नहीं है तो आपका स्कोर ज़ीरो। दोनों पेरेंट्स में, माँ बाप में किसी एक को है तो आपका स्कोर दस, अगर दोनों को है, माता को भी है पिताजी को भी है, तो आपका स्कोर बीस। तो ये चार कैटेगरीज में हर एक स्कोर को आपको कैलकुलेट करना है, ऐड करना है। तो फर्स्ट क्या है, उम्र। उम्र में कितना स्कोर है मेरा, अगर 20 है तो एब्डोमिनल ओबेसिटी में अगर 10 है तो 20 प्लस 10 30। फिर फिजिकल एक्टिविटी में अगर 20 है, 30 प्लस 20 50। और फैमिली हिस्ट्री में समझ लीजिए एक पेरेंट को है तो 50 प्लस 10 60। तो इन चारों चीज़ों को ऐड करने के बाद जो स्कोर आपको आ रहा है ना, उस स्कोर के हिसाब से आप कितने रिस्क पे है वो बता सकते हैं। और जिनका स्कोर 60 से ऊपर है, 60 से ऊपर है, वो हाई रिस्क में है। जिनका स्कोर 30 से 50 के अंदर में आ रहा है वो मॉडरेट रिस्क, मध्यम के रिस्क में है। और जिनका 30 से कम है वो लो रिस्क में है। तो ऐसा नहीं कि 30 से कम है तो उनको शुगर होगा ही नहीं, क्योंकि भले ये चीज़ें नहीं है, अगर स्ट्रेस फैक्टर ज़्यादा है, तनाव ज़्यादा है ज़िंदगी में किसी भी कारण से, चाहे वर्क प्लेस में या घर के समस्याओं में, किसी भी प्रकार से अगर तनाव ज़्यादा है तो भी आपका रिस्क बढ़ जाता है। तो ये एक छोटा सा चार्ट है जहां हम अपने खुद को देख सकते हैं और पहले से ही हम अलर्ट हो सकते हैं। अगर रिस्क बढ़ रहा है मतलब फ्यूचर में डायबिटीज़ होने का चांसेस ज़्यादा है।
तो डायबिटीज़ में जब पेशेंट का डायग्नोस हो जाता है कि उनको शुगर है, तो फिर उसके बाद हम दवाइयाँ चालू करते हैं। तो हम बोलते हैं कि आपको शुगर चेकिंग करनी है, क्योंकि क्या होता है, अगर आप कुछ लोग सोचते हैं कि हमने दवाई तो चालू कर दिया है, अभी नापने की क्या ज़रूरत है, वो तो कंट्रोल में आ ही जाएगा, कभी-कभी 2-3 मास में एक बार कर लेंगे तो हो जाएगा। लेकिन इससे नहीं होता है, क्योंकि कभी-कभी क्या हो जाता है, आपका खान पीन खान पान में थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, दवाइयाँ कभी मिस हो सकती है, तो बहुत सारे कारण होते हैं। इसीलिए अगर हम जांच करते रहेंगे बीच-बीच में, अगर आपका अभी-अभी डायग्नोस हुआ, अभी-अभी पता चला कि शुगर चालू हुआ है, तो आप क्या करेंगे, एटलीस्ट हफ्ते में 1-2 बार जांच करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी लेवल कहाँ पर है। अगर बहुत अच्छा कंट्रोल में है, आपका आ, कई सालों से चल रहा है और आपका शुगर बहुत अच्छा चल रहा है, उस समय आप कम चेकिंग कर सकते हैं, भले आप महीने में एक बार भी करेंगे तो भी चलेगा। लेकिन अगर अभी-अभी पता चला या तो फिर बहुत साल से है लेकिन शुगर कंट्रोल में नहीं है, तब भी आपको फ्रीक्वेंटली चेकिंग करना है, बार-बार चेकिंग करना ज़रूरी है। तो वैसे तो ग्लूकोमीटर सबसे इजी मेथड है शुगर चेक करने का। और हमारा टारगेट्स क्या होना चाहिए, H B A one C एक ऐसा टेस्ट है जो हमारे पिछले 3 महीने से शुगर कैसा है वो बताता है। जो आप ग्लूकोमीटर से या लैब में चेक करते हैं उसमें उस समय का शुगर बताता है, है ना। तो उस समय आपने खाने से पहले शुगर चेक किया तो कितना आया, खाने के बाद शुगर चेक किया तो कितना आया, सिर्फ उस क्षण का बताता है। लेकिन यह जो H B A one C test है, ये आपके पिछले 3 महीने से शुगर कैसा चल रहा है वो एक एवरेज फिगर दे देता है। तो आपको एक अंदाज आता है कि मैं कितना कंट्रोल में हूँ या फिर मुझे किस चीज़ में चेंज करना है, मेरे फिजिकल एक्टिविटी में या डाइट में या दवाइयों में कितना चेंज करना है वो पता चल जाएगा। और ये एक रफ फिगर्स है कि खाने से पहले ऑलमोस्ट 80 टू 110 या 120 तक, ये 130 फिगर इसीलिए लिखा है, ये बहुत ही बुजुर्ग लोग जो होते हैं, जैसे कि 60 इयर्स के बाद या तो फिर 70 इयर्स के अबव जो होते हैं ना, उनके लिए हम इतना स्ट्रिक्ट कंट्रोल नहीं रखते, क्योंकि उनमें लो शुगर बहुत डेंजर होता है, इसलिए उनका थोड़ा हायर साइड रहेगा तो भी चलेगा। लेकिन जो बहुत यंग होते हैं, जैसे कि 30, 40, 50 तक भी हम कोशिश करते हैं कि उनकी शुगर नॉर्मल के नज़दीक रहे, मतलब आठ से एटी से हंड्रेड के बीच में रहे फास्टिंग, और खाने के बाद 140 से 160 तक रहे, मैक्स टू मैक्सिमम 180 से नीचे रहे।
तो एक है ग्लूकोमीटर द्वारा चेकिंग का। ग्लूकोमीटर में चेकिंग में ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि हम कई बार देखते हैं कि जो पेशेंट शुगर चेक करते हैं वो सिर्फ फास्टिंग पीपी फास्टिंग पीपी करते हैं, मतलब खाने के पहले वाला सुबह का और खाने के बाद वाला, बस उतना दो ही करते हैं और उनको उतना ही पता है। वास्तव में आपको अगर आपका डायबिटीज़ कंट्रोल में नहीं है या तो फिर आपका अभी अभी शुगर डायग्नोस हुआ, आइडियली आपको अलग अलग टाइम पे चेक करना है, वो यहाँ दिखाया गया है। जैसे आप देख सकते हैं, पहला है नाश्ते के पहले, नाश्ते के बाद। हर टाइम बाद का जो आता है वो डेढ़ घंटे के बाद आता है। नाश्ते के बाद अगर डॉक्टर ने कहा कि चेक करो, उसका मतलब है डेढ़ घंटे के बाद चेक करो। तो कभी आ, एक दिन में आपको नाश्ते के पहले नाश्ते के बाद करना है, फिर दो तीन दिन छोड़ सकते हैं, फिर लंच में कीजिए, लंच के पहले और लंच के बाद, दोपहर में खाने से पहले, दोपहर में खाने के डेढ़ घंटे के बाद, फिर दो तीन दिन छोड़ दीजिए, फिर रात को, रात को भोजन के पहले, भोजन के डेढ़ घंटे के बाद। इससे क्या होता है, आपको भी एक आइडिया आता है कि कौन से खाने से, मतलब किस टाइम पे मेरा शुगर बढ़ रहा है, और डॉक्टर को भी पता चलेगा, उस हिसाब से वो दवाइयों को एडजस्ट करते हैं, क्योंकि हर एक का शरीर का तत्व थोड़ा अलग-अलग होता है। किसी किसी का हम देखते हैं कि सुबह का शुगर ज़्यादा रहते हैं उनमें, किसी किसी का दोपहर में ज़्यादा रहता है, किसी का रात में। तो उस हिसाब से अगर उनका दोपहर या रात का ज़्यादा चल रहा है तो सुबह का कम कर सकते हैं। तो उस प्रकार से हम डोसेज एडजस्ट कर सकते हैं। एक फिक्स्ड रूटीन में नहीं जाना, रूटीन में नहीं जाना होता है, तो इसीलिए ये आइडियली हम रिकमेंड करते हैं। नेक्स्ट ये एक चीज़ है एम्बुलेटरी ग्लूकोज प्रोफाइल। ये एक नया चीज़ है, मतलब कुछ सालों से ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं सभी डायबिटोलॉजिस्ट, लेकिन इस इसकी एक खासियत है कि एक एक छोटा सा कॉइन, वन रुपी कॉइन होता है ना, उतना साइज़ का छोटा सा कॉइन साइज़ रहता है और उसको हम हाथ में चिपका सकते हैं। और ये छोटा सा कॉइन जैसा वो चिप जो है वो पूरा हमारा शुगर्स को रिकॉर्ड करता है, हर क्षण का शुगर रिकॉर्ड करता है। आपको बार-बार प्रिक करके बार-बार चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा वो चौदह दिन तक इसको लगा के रखते हैं। तो चौदह दिन के बाद हम उसका ग्राफ निकालते हैं। ग्राफ निकाल के पेशेंट खुद को दिखाते हैं कि देखिए आपका इस दिन में इस समय का शुगर ज़्यादा है, इस समय में आपका शुगर डाउन गया है। तो उनको भी समझ में आता है। तो उस दिन हमने क्यों, हम उनको बताते हैं, पहले से ही बताते हैं कि आप अपना हर रोज़ का चार्ट लिखिए, मतलब खाने पीने का चार्ट लिखना है कि मैंने आज के दिन में नाश्ते में क्या लिया, लंच में क्या लिया, डिनर में क्या लिया, वो सब लिख के रखेंगे। तो जब ग्राफ निकलेगा तो आप कंपेयर कर सकते हैं कौन सा फूड आइटम से आपका शुगर ज़्यादा बढ़ रहा है और कौन सा आइटम से आपका मेंटेन हो रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा मेजरिंग टूल है, यहाँ आप देख सकते जो येलो कलर है ना बहुत हाई शुगर्स है, और जो रेड कलर है लो शुगर में जा रहा है, और जो बीच में है बैलेंस में है वो नॉर्मल रेंज में है। तो हम देख सकते हैं ये चौबीस घंटे का ग्राफ है स्टार्टिंग से लास्ट तक। तो यहाँ नीचे वो टाइम भी आता है, एवरी टू आवर्स का एक लाइन आता है बीच बीच में। तो पूरे चौबीस घंटों में किस टाइम पे हमारा शुगर ज़्यादा चल रहा है। अगर आप में इस ग्राफ में देखेंगे तो फर्स्ट वाला जो है बहुत ही कंटिन्यूसली हाई शुगर है, उसके बाद धीरे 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 वो लेवल ऑफ हाई शुगर्स थोड़ा थोड़ा कम होने लगा। और फिर यहाँ लास्ट में देख सकते हैं कि पेशेंट बीच बीच में लो शुगर में भी जा रहा है, वो जो रेड कलर दिखा रहा है ना वो लो शुगर का है। तो हम उस हिसाब से डोसेज को भी एडजस्ट कर सकते हैं, पेशेंट को एडुकेट कर सकते हैं। तो H B A one C हमने अभी डिस्कस किया है, वो थ्री मंथ्स का एवरेज शुगर बताता है। हाँ, तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन सभी के मन में रहता है कि क्या हम डायबिटीज़ को प्रिवेंट कर सकते हैं क्या, मतलब आने से पहले ही उसको रोक सकते हैं क्या? डेफिनेटली कर सकते हैं, क्योंकि
ये जो हमने ग्राफ बताया ये एम्बुलेटरी है उसमें इसको करेगा।
ग्लूकोज जी हाँ, वो चिप जो है ना हमारे हाँ हाथ में लगा हुआ रहता है, आप अपना पूरा काम कर सकते हैं, स्नान भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, सिर्फ उसके ऊपर हाथ रख के रगड़ना नहीं है, बस उतना थोड़ा ध्यान रखना है। बाकी आप सोने में कुछ कुछ भी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है उससे। लेकिन एक ही थोड़ा सा ड्रॉबैक इसमें है कि ये सिर्फ चौदह दिन तक ही काम करता है, उसके बाद काम नहीं करता है, और इसका कॉस्ट भी थोड़ा ज़्यादा है। इसीलिए सभी को हम जनरल में रिकमेंड नहीं करते हैं, जिनका बहुत ही अनकंट्रोल्ड शुगर्स है, जो बार बार प्रिक नहीं कर पाते हैं, स्पेशली टाइप वन डायबिटीज़ जिनमें बार बार शुगर चेक करना होता है, क्योंकि उनका शुगर्स बहुत फ्लक्चुएट करते हैं, थोड़ा भी खाना इधर उधर का खा लिया तो शुगर बढ़ जाता है, तो उनको बार बार चेकिंग करना होता है, उन लोगों में ये बहुत ही यूज़फुल है। तो डायबिटीज़ को प्रिवेंट कर सकते, रोक सकते हैं क्या? ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों में आता है। डेफिनेटली रोक सकते हैं, मतलब आने से पहले ही जो हमने रिस्क एक देखा है, रिस्क स्कोरिंग देखा है, उससे भी अगर हम अपने आप को चेकिंग करते रहे और ideally at least forty years and above वाले तो हर साल में एक बार तो शुगर चेकिंग करना ही चाहिए by default as a general checkup. अगर आपका फैमिली हिस्ट्री है नहीं है तो भी करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आजकल तो स्ट्रेस लेवल्स हर क्षेत्र में बढ़ रहा है, तो इसीलिए चेकिंग करना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ जो अगर आपका मोटापा ज़्यादा है, ओवरवेट है, ओबिसिटी है, तो उसको कम करेंगे तो भी उसका असर शुगर पर पड़ेगा, मतलब शुगर ना आए फ्यूचर में उसमें हेल्प होगा। नेक्स्ट हमारा खान पान, ज़्यादा फास्ट फूड्स, जंक फूड्स, मतलब ज़्यादा तले हुए चीज़ें, ये सब चीज़ें कम करना है, क्योंकि ये सब एक प्रकार की स्ट्रेस क्रिएट करता है बॉडी में। इसको हम मेडिकल भाषा में इन्फ्लेमेटरी स्टेट बोलते हैं, एक प्रकार की तनाव की स्टेज क्रिएट करता है। तो उससे ही ये स्ट्रेस हार्मोन्स बढ़ जाते हैं, फिर वो जाके डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, हार्ट प्रॉब्लम्स ये सब चालू हो जाते हैं। और अगर कोई किसी को एडिक्शंस है जैसे कि स्मोकिंग, अल्कोहल, उन सब चीज़ों को बंद करेंगे तो डेफिनेटली प्रिवेंट कर सकते हैं। और सेकंड क्वेश्चन पूछते हैं कि हम डायबिटीज़ को कम्प्लीटली क्योर कर सकते हैं क्या? तो क्योर ये ये क्वेश्चन बहुत ट्रिकी है, क्योंकि अगर आपका बहुत ही स्टार्टिंग स्टेज में पता चला डायबिटीज़ का तो डेफिनेटली आप कंप्लीट रिवर्सल में जा सकते हैं। आपके लाइफस्टाइल अगर आपने चेंज किया, खान पान में आपने कंट्रोल किया, एक्सरसाइज बढ़ाया है, ये सब चीज़ें करेंगे तो डेफिनेटली आपका शुगर धीरे धीरे कंट्रोल होते होते दवाइयों से रिवर्स हो सकते हैं। ऐसा हमने बहुत सारे केसेस देखा है। लेकिन अगर आपका बहुत लंबा समय से डायबिटीज़ चालू है और वो भी अनकंट्रोल्ड है तो चांसेस थोड़ा कम है। लेकिन फिर भी हम ये कोशिश कर सकते हैं कि आप कॉम्प्लिकेशंस में कदम न रखें। कॉम्प्लिकेशंस मतलब आपके आंख में दिक्कत आना, किडनी का प्रॉब्लम चालू हो जाना, पाँव का प्रॉब्लम चालू हो जाना, हार्ट का प्रॉब्लम चालू हो जाना, ये सब कॉम्प्लिकेशंस में आते हैं। तो वो कॉम्प्लिकेशंस चालू ना हो वो हम रोक सकते हैं डेफिनेटली। बट अगेन ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि अगर शुगर लंबे समय से है तो वो कभी रिवर्स नहीं होगा, ऐसा भी नहीं है। अगर हम दृढ़ संकल्प से अगर कोई नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाने वाले भी होते हैं, दिखा दिखाते भी हैं, लेकिन वो बहुत कम परसेंटेज में होते हैं, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म है ना। ऐसा नहीं कि मैंने एक महीना किया, कुछ फॉलो किया, कुछ डाइट फॉलो किया, एक महीना किया तब अच्छा रहता है, उसके बाद वापस हम अपने जीवन शैली में चले गए, पुराने चाल चलन में चले गए, मतलब पुराने डाइट हैबिट्स में चले गए, एक्सरसाइज नहीं कर रहे, तो वो वापस आ जाएगा। तो ये लॉन्ग टर्म कमिटमेंट है डायबिटीज़ का। हम अपने खुद से कमिट हो रहे कि मैं अपने लाइफस्टाइल को कितना परिवर्तन करने वाली हूँ। तो डायबिटीज़ के मैनेजमेंट में दो प्रकार के होते हैं, नॉन फार्माकोलॉजिकल मतलब बिना दवाइयों के दूसरे तरीके, और फार्माकोलॉजिकल मतलब दवाइयों के साथ। नॉन फार्माकोलॉजिकल में हमारा लाइफस्टाइल, उसमें डाइट, एक्सरसाइज आ जाता है, वेट लॉस, फिजिकल एक्टिविटी। दवाइयों में एक है टैबलेट्स, दूसरा है इंसुलिन, और तीसरे प्रकार भी होते हैं जो हमारे वेट रिडक्शन में भी हेल्प करता है, शुगर कंट्रोल में भी हेल्प करता है।
तो इसके विस्तार में नहीं जा रहे। इंसुलिन के बारे में हम थोड़ा बताना चाहते हैं क्योंकि इसको जानना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा मिथ है कि इंसुलिन एक बार आ, चालू किया तो वो जीवन भर रह जाएगा, या इंसुलिन नुकसान करता है, इंसुलिन लिया मतलब डायलिसिस में चले जाएंगे, ये सब मिथ्स है। अगर कोई व्यक्ति समझ लीजिए पूरा अनकंट्रोल्ड शुगर्स में है और उनका किडनी खराब हो गया है, तो उस समय तो हमको शुगर तो कंट्रोल करना ही है ताकि वो और आगे ना बढ़े। किडनी खराब होना चालू हो गया है और उस समय में हम टैबलेट्स नहीं दे सकते हैं, तो अगर हम थोड़ा सा भी इंसुलिन चालू करेंगे ना तो इजीली उनका शुगर कंट्रोल हो सकता है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, फिर भी अपना लाइफस्टाइल चेंज नहीं करते हैं, मतलब खान पान में या फिजिकल एक्टिविटी में, तो उनका शुगर्स बढ़ता ही जाएगा इंसुलिन के बावजूद भी, तो वो किडनी फेल्यूर में चले जाते हैं और उनको क्या लगता है इंसुलिन के कारण गया, लेकिन उनको ये समझ में नहीं आता है कि उनका शुगर्स अनकंट्रोल्ड क्यों है। सिर्फ दवाइयों पर हम, हमको हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं रखना है, मतलब ऐसा नहीं कि हाँ मैं दवाई खा रही हूँ सुबह शाम तो मेरा शुगर ठीक हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं होगा। उनका सिर्फ बीस पच्चीस परसेंट ही रोल होता है, बाकी रोल हमारा स्ट्रेस हम कितना मैनेज कर रहे, हम अपना खान पान डाइट कितना मैनेज कर रहे, कितना एक्सरसाइज कर रहे, वॉकिंग कर रहे, ये सब मायने रखते हैं। अगर आप दवाइयों के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करेंगे तो वो भले आज के दिन काम करेंगे, पाँच साल काम करेंगे, दस साल काम करेंगे, उसके बाद, क्योंकि दवाई क्या करता है, हमारा जो पैंक्रियास है जो इंसुलिन की उत्पत्ति करती है ना, तो पैंक्रियास से वो काम करवाता है। कुछ दवाइयाँ ऐसा है डायबिटीज़ के जो ऑलरेडी हमारा इंसुलिन बन रहा है उसको काम में लगाने में कोशिश करते हैं। कुछ दवाइयाँ ऐसा है जो पैंक्रियास से जो इंसुलिन बन रहा है ना वो और थोड़ा ज़्यादा बना रहे, उसमें हेल्प करते हैं। तो एक व्यक्ति है, समझ लीजिए एक व्यक्ति है, उसको आपने काम किया, पाँच किलो का वजन उठाना है डेली, ठीक है, सुबह से लेके शाम तक, और वो व्यक्ति कर रहा है। फिर कुछ समय के बाद वो करते करते थोड़ा थक जाता है, आ, फिर उसका थोड़ा ढीलापन आ जाता है। फिर आप बोलते हो नहीं नहीं हमको ज़रूरत है, आपको एक और पाँच किलो वजन उठाना ज़रूरी है। तो बेचारा क्या करता है, हाँ बोलता है हाँ ठीक है मैं कर लूँगा। फिर दस किलो उठाना चालू करता है, करता है, एक दिन करता है, दो दिन करता है, दस दिन करता है, फिर उसकी ताकत तो कम होता जाता है। फिर हम बोलते हैं नहीं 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 अभी इससे हमारा काम नहीं चलेगा, आपको दस किलो और वजन उठाना है क्योंकि हमको चाहिए, ये काम अभी होना चाहिए। तो फिर वो अपने पूरा दम लगाता है, फिर तीस चालीस किलो उठाना चालू कर देता है। कितना दिन करेगा?
थोड़े समय जितना तक उसका आखिरी सांस है तब तक करेगा, उसके बाद छोड़ देगा, वो गिर जाएगा, है ना। पैंक्रियास भी वैसा ही है। हम टैबलेट से उसको क्या कर रहे, आप काम करो, पहले थोड़ा लो लो डोज में चालू करते, बोलते हैं कि आप काम करो, वो जाके काम करवा रहे हैं ना पैंक्रियास से टैबलेट्स जाके। फिर हमारा डाइट प्रॉपर नहीं है, एक्सरसाइज प्रॉपर नहीं है, शुगर बढ़ा बढ़ ही रहा है, तो हम डोज बढ़ा देते हैं और वो डोज जाके क्या करते हैं और उससे काम कराने की कोशिश करते हैं और पैंक्रियास ज़्यादा काम करने की कोशिश करते हैं। जितना हम उनको कोशिश में डालते जा रहे, जब जबरदस्ती ही तो हो रहा है ना, उनका कैपेसिटी ऑलरेडी कम हुआ, इसीलिए हमको डायबिटीज़ चालू हो गया। उसके ऊपर हम डोज के ऊपर डोज बढ़ा रहे, डोज के ऊपर डोज बढ़ा रहे, क्योंकि हम अपना लाइफस्टाइल को चेंज तो नहीं कर रहे। हमको किसी भी तरह से शुगर को कंट्रोल में लेके आना ही है, नहीं तो फिर उसका अलग कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगे, तो फिर डोज बढ़ाना ही पड़ेगा डॉक्टर को। फिर डोज बढ़ाया, फिर पैंक्रियास और काम करेंगे करेंगे करेंगे, कुछ साल के बाद वो थक जाएंगे, फिर इंसुलिन प्रोडक्शन बंद। इसीलिए उस समय हम बाहर से इंसुलिन देते हैं। हम्म, तो ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों सब कुछ डायबिटीज़ एक ऐसी चीज़ है, बहुत ही इजीली हम अपने लाइफस्टाइल से उसको ठीक कर सकते हैं, एटलीस्ट कंट्रोल तो डेफिनेटली कर सकते। कंप्लीट रिवर्स हो या ना हो वो फाइनल टारगेट है, लेकिन एटलीस्ट फर्स्ट इमीडिएट है कि हम उसको संपूर्ण रीति से कंट्रोल में रख सकते हैं, हमारे हाथ में है। तो इंसुलिन के बारे में बहुत सारे लोगों को मिथ्स है, लेकिन वो ऐसा है नहीं। इंसुलिन ही सबसे सेफ दवाई है, जो सबसे लीस्ट साइड इफेक्ट्स है वो इंसुलिन है। ओनली अगर उसका डोज अब आप बाय मिस्टेक ज़्यादा ले लेते हो तो लो शुगर होता है। लो शुगर के अलावा इंसुलिन का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बाकी दवाइयों का लंबे समय में थोड़ा थोड़ा इधर उधर कुछ ना कुछ हो जाते हैं, लेकिन इंसुलिन सबसे सेफ है। लेकिन इंसुलिन का इतना डर बैठ गया लोगों में कि इंसुलिन नाम सुनते ही बहुत सारी चीज़ें मन में लेके आ जाते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं है। आ, उसके साथ साथ डायबिटीज़ के साथ साथ हमारा ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आ, जैसे मैंने बताया ना, एक इन्फ्लेमेटरी स्टेज, एक तनाव की स्टेज क्रिएट हो जाता है शरीर में। वो तनाव की स्टेज बीपी भी लेके आ जाता है, शुगर भी लेके आता है, हार्ट प्रॉब्लम्स भी लेके आता है, किडनी प्रॉब्लम्स भी आ जाते हैं। तो इस तरह के कई सारे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। इसलिए हमको रेगुलरली ब्लड प्रेशर भी चेक करना है, अपना कोलेस्ट्रॉल भी चेक करना है।
कोलेस्ट्रॉल का टारगेट्स जो डॉक्टर आपको बताते हैं कि आपके एज के हिसाब से कितने टारगेट में आपको मेंटेन करना है, उस हिसाब से आपको मेंटेन करना है। कॉम्प्लिकेशंस बहुत ब्रीफली हम बताएंगे यहाँ पे। मेनली शुगर के कारण तीन चीज़ें हैं जो फर्स्ट अटैक होते हैं। एक है आंख, दूसरा है किडनी, तीसरा है हमारा पाँव। जैसे कि पाँव के जो नर्व्स होते हैं ना, उन पर असर हो जाता है। तो आंख में बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हाँ हमने आंख की जांच कर ली, हम हमको चश्मा नहीं है। लेकिन डायबिटीज़ आपके ये जो चश्मे का नंबर है उसको अफेक्ट नहीं करता है। आपके अंदर एक लेयर होता है, आंख के अंदर एक लेयर होता है, उसको हम रेटिना बोलते हैं। उस रेटिना को जाके ये डायबिटीज़ असर करता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आंख के अंदर लाल लाल दिख रहा है ना, उसको रेटिना बोलते हैं। डायबिटीज़ उस पर अफेक्ट करता है। जब डायबिटीज़ अफेक्ट करता है तो रेटिना के जो खून की नलियाँ हैं वो फटने लगते हैं, तो ब्लीडिंग हो जाती है। तो अंदर जाके वो खून ब्लीडिंग हो जाता है, फिर धीरे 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 आपकी परमानेंट आईसाइट खत्म हो जाता है, परमानेंट दृष्टि में वो कमज़ोर हो जाता है। ये है आंख का। दूसरा है किडनी का। किडनी पर भी स्टार्टिंग स्टेज में आपको कुछ समझ में नहीं आता, कुछ मालूम भी नहीं पड़ता है कि किडनी का प्रॉब्लम चालू हुआ। आ, लोग सोचते हैं कि हमारा क्रिएटिनिन का नंबर ठीक है तो मतलब हमारा किडनी ठीक है। क्रिएटिनिन बढ़ने से पहले भी एक चीज़ होती है जो हमारे यूरिन टेस्ट में प्रोटीन का लीकेज हम चेक करते हैं, स्पेशली डायबिटीज़ पेशेंट्स को। तो वो प्रोटीन लीकेज कितना हो रहा है वो फर्स्ट इंडिकेशन है आपका शुगर का या बीपी का किडनी के ऊपर असर पड़ने का। अगर प्रोटीन लीकेज चालू हो रहा है मतलब किडनी पर असर होना चालू हो गया है। उसको उस स्टेज तो हम रिवर्स कर सकते हैं। अगर आप अच्छे से शुगर कंट्रोल करेंगे, बीपी कंट्रोल करेंगे तो वो प्रोटीन लीकेज अगर स्टार्टिंग स्टेज में है तो वो रिवर्स हो सकता है। नेक्स्ट है पाँव का। हाँ, बहुत सारे लोगों को ऐसा झंझनाहट फीलिंग होती है, सुन पड़ गया ऐसा फीलिंग होती है। ये सब जब शुगर जाके हमारे नर्व्स को, नसों पे इफेक्ट करता है तब ऐसे कॉम्प्लिकेशंस चालू होते हैं। उसके बाद जो मेजर है हमारे हार्ट, ब्रेन और पाँव के जो खून की नलियां हैं वो जाके ब्लॉक हो जाते हैं। और जो भी घाव होते हैं वो अच्छी तरह से हील नहीं होता है, भरता नहीं घाव। और दूसरा कॉम्प्लिकेशंस है लो शुगर। लो शुगर में एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, अगर कोई डायबिटिक है और वो दवाइयों पर है और उनको अगर लो शुगर लगता है, लो शुगर में क्या फील होता है, आपको बहुत भूख, अचानक से बहुत भूख लग सकता है, पसीना छूटेगा, चक्कर जैसा लगता है, ऐसे कई सारे सिम्टम्स होते हैं। उस समय आपको इमीडिएटली शुगर चेक करना है। इसीलिए हर डायबिटिक पेशेंट को अपने पास ग्लूकोमीटर, शुगर चेक करने वाला वो जो छोटा मशीन है, ग्लूकोमीटर, वो रखना बहुत ज़रूरी है। आप तुरंत शुगर चेक कीजिए, अगर वो 70 से नीचे जा रहा है, 70 से नीचे जा रहा है तो आपका लो शुगर चालू हो गया। आप तुरंत कुछ मीठी चीज़ है तो वो खा सकते हैं। अगर आप कुछ भी नहीं है अवेलेबल इमीडिएटली तो जो दो स्पून शक्कर पानी में मिला के पी सकते हैं। आधा घंटे के बाद वापस आपको शुगर चेक करना है कि आ, हमारा शुगर लेवल वापस हंड्रेड के ऊपर आ गया है क्या, वो चेक करना ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि मैंने मीठा खा लिया और ठीक हो गया, नहीं, क्योंकि हमने ऐसे भी केसेस देखे हैं, ओनली वो सिंपल हाइपोग्लाइसीमिया को ट्रीट नहीं किए, मतलब घर वाले, तो वो कोमा में चले गए। उन्होंने उनको लगा कि हमने मीठा दे दिया तो अभी ये ठीक हो जाएंगे, रात का समय है, कहाँ जाएंगे हॉस्पिटल। तो देते गए देते गए, रात भर उनको थोड़ा थोड़ा मीठा देते गए, लेकिन वो चेक नहीं किया उन्होंने वापस कि शुगर बढ़ा कि नहीं बढ़ा। उन्होंने उनको लगा कि शायद ये सो रहे, लेकिन सुबह देखा तो उठ ही नहीं रहे। तो फिर हॉस्पिटल लेके आए, तो फिर हमने देखा तो कंप्लीट लो शुगर के कारण ब्रेन डैमेज हो गया है। तो लो शुगर इतना तक कर सकता है आदमी को। एक बार वो लो शुगर के कारण जो ब्रेन डैमेज होता है वो वापस नहीं होगा, रिवर्स नहीं होगा। तो इसीलिए जब भी लो शुगर होता है इमीडिएटली चेक कीजिए एंड उस उसको ट्रीट करना है। अगर कोई व्यक्ति बेहोश में है, आपने देखा कि आपके घर वाले या फ्रेंड्स या कोई भी बेहोश है और आपने शुगर चेक किया और शुगर लो है, तो आपको इमीडिएटली उनको हॉस्पिटल लेके आना है, क्योंकि उनको इंजेक्शन से ग्लूकोज देना पड़ेगा, क्योंकि वो मुंह से वो नहीं ले पाते उस समय, है ना, होश में नहीं है तो मुंह से कैसे लेंगे। तो इंजेक्शन में हमको ग्लूकोज चढ़ा के वापस होश में लेके आना होता है। तो ये बहुत सारे मिथ्स है कि डायबिटीज़ होगा तो हम खाना नहीं खा सकते, मतलब मिठाई नहीं खा सकते, डायबिटीज़ अगर किसी को हो गया उनको उनके साथ रहेंगे तो हमें भी डायबिटीज़ हो जाएगी। ये सब बहुत ही अंधश्रद्धा की बातें हैं। ऐसे भी होते हैं, हमें भी बहुत आश्चर्य लगा कि ऐसे भी लोग सोचते हैं क्या, हमने सिर्फ बुक्स में पढ़ा है, लेकिन वास्तव में हमने एक पेशेंट को, मतलब एक रिलेटिव को देखा है कि इनको डायबिटीज़ हुआ तो हमको भी हो जाएगा क्या। तो हमें मतलब बहुत आश्चर्य लगा कि इस ज़माने में भी ऐसे ऐसे सोचते हैं क्या। Then हम मतलब बहुत एक्टिव वाले स्पोर्ट्स नहीं कर सकते, मतलब अच्छे खासे एक्सरसाइजेस नहीं कर पाएंगे, ये सब मिथ्स है, ऐसा कुछ नहीं। डायबिटीज़ आया मतलब आप कुछ अलग नहीं बन गए हैं, आप वैसा ही है जैसे दूसरा व्यक्ति है। आपको सिर्फ अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा चेंज करना है बस, और कुछ नहीं, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है।
तो ऐसे बहुत सारे फेमस है पर्सनालिटीज़ हमारी दुनिया में जिनको टाइप वन डायबिटीज़ है। ये टाइप टू वाले नहीं है, टाइप वन डायबिटीज़ सबसे चैलेंजिंग है, सबसे चैलेंजिंग है, क्योंकि वो थोड़ा भी खाने में इधर उधर करेंगे, थोड़ा भी एक चम्मच भी एक्स्ट्रा खाएंगे तो उनका शुगर लेवल में फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा आ जाता है। टाइप टू में इतना नहीं आता है। तो वो टाइप वन में होते हुए भी उन लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें किया है, मतलब अपने मंजिल पर पहुंच गए हैं। और दूसरा हम डाइट का देखेंगे, डाइट। तो डायबिटीज़ के इस Healthy Lifestyle में डाइट डाइट का बहुत बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। डाइट के साथ एक्सरसाइज, हमारा नींद, आ, कल भी हमने देखा है कम से कम छः घंटे, मतलब ऐसा नंबर फिक्स नहीं है, लेकिन आपका स्लीप का क्वालिटी जो है वो प्रॉपर होना चाहिए। जब आप उठते हैं तो आपको फ्रेश होना चाहिए, चाहे आप तीन घंटे ही सोए, चार घंटे ही सोए या आठ घंटे सोए, लेकिन उठने के बाद आपको फ्रेशनेस फील होना चाहिए। एडिक्शंस अगर कुछ है जैसे ड्रिंकिंग, स्मोकिंग, उन सबको बंद करना है। Stress management, weight reduction, weight reduction भी बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले करता है डायबिटीज़ मैनेज करने में। एंड रेगुलर चेकअप्स, ये भी इम्पॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि मेरा ठीक चल रहा है तो चला लेंगे, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें होते हैं जो बीच बीच में चेक करना होता है, ब्लड टेस्ट करना होता है। तो इसीलिए अगर बहुत अच्छा कंट्रोल है तो भी एटलीस्ट आपको दो तीन महीने में एक बार डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है। तो डाइट में एक चीज़ है कि बहुत सारे लोग हमें पूछते हैं कि आप हमें डाइट चार्ट दीजिए, डाइट चार्ट देंगे तो हम उसको फॉलो करेंगे। लेकिन भले डाइट चार्ट आपको एक गाइडेंस बुक जैसा रहता है, बट स्टिल मैं रिकमेंड करती हूँ कि आप खुद अपना टाइमिंग्स सेट कीजिए। टाइमिंग्स के हिसाब से आप बीच-बीच में शुगर चेक कीजिए, क्योंकि डाइट चार्ट में हमने एक चीज़ को दिया लेकिन आपके बॉडी को शायद वो सूट नहीं करता होगा, शुगर बढ़ा देता है, किसी किसी को बढ़ाता नहीं है, किसी किसी को थोड़ा बहुत सेंसिटिव होते उस चीज़ से तो बढ़ बढ़ भी सकता है। तो इसीलिए हम बताते हैं कि डाइट चार्ट भला अपने पास रखें, एक गाइडेंस के रूप में आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप खुद अपना एक डाइट चार्ट बनाना है। क्योंकि देखिए नॉर्थ में जो रहते हैं उनका अलग तरीके का खाना पाना होता है ना, जो रोटी ज़्यादा खाते हैं, और साउथ के होते तो राइस ज़्यादा खाते। तो एक सिंगल डाइट चार्ट आपको कभी भी हेल्प नहीं करेगा, तो इसीलिए थोड़ा मॉडिफिकेशन ज़रूरी हो।
और डाइट में मेनली दो प्रकार के आते हैं, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बोलते हैं। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में कार्बोहाइड्रेट्स, फैट एंड प्रोटीन आते हैं। और कार्बोहाइड्रेट्स में हम यहाँ देख सकते हैं जो भी कार्बोहाइड्रेट, जैसे कि अनाज हो गया, अनाज में बहुत सारे जैसे कि चावल, रोटी, ब्रेड, ये सब जो चीज़ें हैं कार्बोहाइड्रेट्स में आता है। ये कार्बोहाइड्रेट जब अंदर जाता है तो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। इसमें भी आ, हम ऐसा चूज करें तो
लेकिन बहन जी ये मीठे फल में भी तो कार्बोहाइड्रेट होता है।
किसमें?
मीठे फल में जैसे केला है, तुमको है,
हाँ हाँ वही, मतलब अनाज एक कैटेगरी है, फ्रूट्स एक कैटेगरी है, वेजिटेबल्स में भी है, जैसे कि आलू हो गया, बीटरूट, गाजर, ये सब है ना, उसमें भी कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा आते हैं। मैंने सिर्फ अनाज के एग्जाम्पल दिया है, तो फ्रूट्स में भी है कुछ, वो अभी आएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो लो कार्ब वेजिटेबल्स हैं, जैसे कि पत्ते है ना, उसको ज़्यादा प्रिफर करें। और जितना हो सके आप ये पत्ते वाले जैसे कि गोभी हो गया या तो फिर ब्रोकोली हो गया, यहाँ आप देख सकते हैं, इस प्रकार की चीज़ों को थोड़ा ज़्यादा ऐड करें अपने डाइट में।
तो वो तो ठीक है बहन जी, लेकिन आप आप कहते हैं, लेकिन कहते हैं बरसात के दिनों में जो पानी वाले जो सब्जियाँ होते हैं उसको नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बरसात के दिनों में फिर उसमें जो है जीव जंतु और जो है
हम्म। हाँ, जैसे कि आ, हरी पत्ते की बात कर रहे हैं ना आप? हाँ, आ, वो भी सही बात है, क्योंकि उस समय वाटर इतना क्लीन नहीं रहता है, आ, खेती में इतना पानी अच्छा हाइजीनिक नहीं रहता है, इसीलिए वो अवॉइड करने के लिए बोलते हैं। लेकिन आप जैसे कि कीरा हो गया, कुकुम्बर, टमाटर, ये भी बहुत कम कार्बोहाइड्रेट्स वाले हैं। वेजिटेबल्स में भी हम कैटेगरी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ हरी पत्ते ही खाना है। अगर आपको अवेलेबल, कुछ लोग घर में ही उसकी ये करते हैं ना, घर में ही हरी पत्तों को डालते हैं, रखते हैं, तो वो लोग वो यूज़ कर सकते हैं। तो इसीलिए हम बता रहे हैं कि एक डाइट चार्ट किसी को फॉलो नहीं करना है। आप कहाँ रह रहे हैं, आपके आसपास क्या अवेलेबल है, उसमें से आपको चूज़ करके आप अपना खुद का डाइट चार्ट बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो ही आप आगे जाके फॉलो कर सकते हैं। जो हमने एक बना के दे दिया वो आप ज़िंदगी भर फॉलो नहीं कर सकते।
जैसे आजकल तो ये अभी देखिए बरसात के दिनों में अभी कई लोग भी तो यहाँ पर खीरा भी आता है, ककड़ी आता है, तो भाई बरसात के दिनों में कहते हैं उसके बाद में जो है छिलका पतला होता है तो उसमें कीड़े होने के संभावना होता है, लेकिन तो भी, भी लोग जो वो छिलके सहित खाते हैं, तो खाना सही है या रॉन्ग है?
हम्म। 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 हाँ, तो बेटर है अगर संभावना है कि, वही मैं बता रही हूँ, अगर उस एरिया में उस संभावना ज़्यादा है तो उसको अवॉइड कीजिए। कुछ जगह पे वो बहुत ही हाइजीनिकली उसको आ, लेते हैं, मतलब उसको करते हैं, उत्पत्ति करते हैं, तो वो भले छिलके से खा सकते हैं। डिपेंड्स आप किस एरिया में बिलोंग करते हैं, किस जगह से आपको वो वेजिटेबल मिल रहा है।
नहीं, लेकिन ये बरसात के दिनों में ज़्यादा असर होता है ना सब्जी के ऊपर में।
हाँ, तो वो तो होता है, इसीलिए हम जितना हो सके उसको थोड़ा अच्छे से वॉश करें, तीन चार बार वॉश करें। अगर फिर भी लगता है कि उसमें हो सकता है चांसेस, तो फिर भले छिलके निकाल के भी खा सकते हैं। ऐसे हर जगह होना ज़रूरी नहीं है, कुछ कुछ जगह अच्छे वाले भी मिलते हैं। नेक्स्ट है हमारा फैट, जो हमारा घी तेल ये सब है, उसको वो फैट कैटेगरी में आता है।
नहीं आ, आप तो कहते हैं लेकिन आजकल तो कहते हैं जो भी है जितने भी जो हरे सब्जी देखने में भी है लेकिन कहते हैं वो उसमें वो केमिकल यूज करके और उसको फिर वो ग्रीन करते हैं वो करते हैं तो वो
हाँ हाँ, या ये भी, हाँ, ये भी बहुत सारी जगह पे हो रहा है कि केमिकल ज़्यादा यूज़ करना, कलरिंग ज़्यादा यूज़ करना, कलर्स डालना उसके ऊपर, ये भी हो रहा है। इसीलिए आजकल टेरेस गार्डन ज़्यादा बन गए हैं सिटीज़ में। अगर आप देखेंगे ना, टेरेस गार्डन्स मतलब अपने घर में खुद वो चालू कर दिए कि बाहर में इतना केमिकल्स, इतना पोल्यूशन हो गया है, हम अपना खुद का ही वेजिटेबल्स की उत्पत्ति करें और वो ही खाएं। हाँ, हमारे घर में भी चालू हो गया था कोविड में, तो ऐसे बहुत सारे लोगों ने अभी ये चालू कर दिया। तो इसीलिए हम देखें कि कहाँ से हमको सबसे बेस्ट या सेफ वेजिटेबल्स या फ्रूट्स मिले।
वो तो आप तो सही कह रहे हैं लेकिन जिनके पास में जमीन नहीं है तो वो कहाँ से
हाँ हाँ, तो उसके लिए हमको बहुत ज़्यादा बार वॉश करना है, थोड़ा गर्म पानी से वॉश करें, छिलका निकाल के उसको यूज़ करें, ऐसी चीज़ें करना है। कुछ तो कुछ हमको सोल्यूशन ढूंढना है। इसीलिए मैं बता रही हूँ, हर जगह जहाँ आप रहते हैं उसके हिसाब से आपको चेंज करना ही पड़ेगा, एक स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल नहीं होता है। इसमें भी दो प्रकार के होते हैं, जैसे कि poly unsaturated and mono unsaturated. ये अच्छे फैट के हिसाब में आता है। ट्रांस फैट्स जो होते हैं ना, ये आ, बुरे ऑयल के इसमें आते हैं। ये कब बनता है? जब हम ऑयल कुछ यूज़ करते हैं और उस ऑयल को बार बार तल रहे, मतलब कुछ चीज़ एक सपोज एक चीज़ बना दिया हमने उस ऑयल में, फिर हमने रखा साइड में, फिर दूसरी चीज़ के लिए वापस उसी ऑयल को यूज़ करें, मतलब डबल बॉइलिंग हो गया है ना। इस तरह आप जितना ज़्यादा उसको बॉईल करते जाएंगे उतना वो ट्रांस फैट्स ज़्यादा बनते जाएंगे उस चीज़ में, तो वो खतरे में डालता है हमको। इसीलिए ऐसा बार बार बॉईल करना हानिकारक है। नेक्स्ट प्रोटीन्स। प्रोटीन्स में स्पेशली दालों में रहता है, तो दालों को एक कटोरा दाल रखना ज़रूरी है, स्पेशली अगर बहुत लीन है, उन जिसको बहुत मसल मास प्रॉपर नहीं है, वीकनेस है, तो एक कटोरा दाल रिकमेंड करते हैं हम। मिनिमम मिनिमम लेंगे तो वो प्रोटीन सब,
नहीं लेकिन सभी दालों में अच्छी दाल कौन सी है?
ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि हर दाल में अपना अपना प्रॉपर्टीज़ होते हैं। ऐसा एक फिक्स दाल नहीं है कि ये दाल ही सबसे बेस्ट है, ऐसा कहीं पर भी किसी भी बुक में नहीं है।
नहीं लेकिन लेकिन कहते हैं ज़्यादा करके जो मुख्य जो दाल होते हैं क्या कोई दाल में अच्छी दाल होते हैं।
हाँ, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ कहीं पर भी न्यूट्रिशन में भी, न्यूट्रिशन के बड़े-बड़े किताबों में भी ऐसा कुछ नहीं कि एक ये वाला दाल सबसे बेस्ट है, ऐसा कुछ, क्योंकि हर एक दाल में अपना-अपना गुण होता है। इसीलिए हम ऑयल्स में भी बताते हैं कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम कौन सी ऑयल यूज़ करें, सनफ्लावर यूज़ करें या कुछ और यूज़ करें, लेकिन ऐसा फिक्स्ड ऑयल नहीं रहता है। आप अगर आपको आ, संपूर्ण रीति से करना है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि वन मंथ, एक मास एक प्रकार का ऑयल यूज़ करें, नेक्स्ट मंथ दूसरे प्रकार का ऑयल यूज़ करें, तीसरा मंथ ऐसा एक्सचेंज चेंज कर सकते हैं ताकि आपका न्यूट्रिशन में कमी रह जाए। कोई भी एक चीज़ ऐसा नहीं है जो हंड्रेड परसेंट उसमें पूरे के पूरे मिल जाए, तो इसीलिए हम सब चीज़ों को अल्टरनेट करते हैं और उसको इंक्लूड करते हैं डाइट में।
वो तो आपकी बात तो सही है, लेकिन जैसे आपके आम लोग जैसे आप बीएके में रहते हैं, तो जो भोजन बनाने वाला जो है वो लोग वैरायटी प्रकार के ऑयल यूज करते हैं या एक प्रकार का यूज तो वही ना, तो वास्तव में क्या हम लोग जैसे कहेंगे, लेकिन आप जो है इसके बारे में आपको पूरी जानकारी और हम डॉक्टर है, तो आपके कहने के अनुसार वो बात मानेंगे।
हाँ। हम्म। वो तो उनको पूछना पड़ेगा। <laughs> हम्म। हम्म। हाँ।
यदि हम लोग उनके सजेशन देने जाएंगे तो भाई भाई हर मास में ऑयल चेंज करना चाहिए, तो वो हमारी बात तो बेमन से करेंगे।
हम्म। हम्म। ना। <laughs> जी, बता तो सकते हैं हम भी। तो फाइबर भी इंक्लूड करना है हमारे डाइट में। नेक्स्ट ग्लाइसेमिक इंडेक्स एक चीज़ है जहाँ पे ग्लाइसेमिक इंडेक्स हर एक पदार्थ का जो हम खाते हैं, चाहे वो अनाज हो, प्रोटीन हो, जो भी हो, जब हम वो लेते, सपोज हमने 10 ग्राम या 20 ग्राम का कुछ चीज़ हमने खाया, तो उस 20 ग्राम के खाने से कितना मेरा शुगर बढ़ रहा है, उसको ग्लाइसेमिक इंडेक्स, मतलब वो खाने का जो पदार्थ है वो शुगर को कितना बढ़ाता है, उसको ग्लाइसेमिक इंडेक्स बोलते हैं। तो इसमें भी बहुत सारे फूड आइटम्स पे रिसर्च किया है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ग्रीन कलर है तो मतलब कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स, मतलब थोड़ा कम शुगर बढ़ाने वाली चीज़ें। ऑरेंज कलर में थोड़ा ज़्यादा शुगर बढ़ाने वाली चीज़ें, और रेड कलर में मतलब बहुत ज़्यादा शुगर बढ़ाने वाली चीज़ें। तो इस कैटेगरी में आप देख सकते हैं जैसे कि apple, soybean, cashew, grapes, brown rice, ये सब जो है, ये सब मतलब एक्सपेरिमेंट किया गया है, जांच करके ये इंडेक्स निकाला गया है। तो इसमें आप देख सकते जो ग्रीन साइड में है ये सब कम लो जीआई इंडेक्स बोलते हैं, एंड मीडियम जो है आप देख सकते हैं शुगर है, पिज़्ज़ा है, पाइनएप्पल है, ये सब चीज़ें। और हाई शुगर मतलब शुगर जो ज़्यादा बढ़ा देता है वो है पंपकिन्स और चिप्स, ये सब वाइट राइस, क्योंकि उसके ऊपर वो नहीं रहता है तो ये एकदम से शुगर बढ़ा देता है, उसका मतलब वो है। तो हम ऐसा इंक्लूड करें कि हम जो बहुत ही ज़्यादा शुगर बढ़ाने वाले चीज़ें हैं उसको थोड़ा कम मात्रा में लें, और जो कम शुगर बढ़ाने वाले हैं उसको थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लें।
नहीं, लेकिन बिल्कुल इसको आपने सिट्रस का जो है, जैसे समझो एप्पल है, ऑरेंज है, मौसमी है, तो वो ज़्यादा शुगर बढ़ाते हैं या
हाँ हाँ हाँ, ये कम में दिखाया ना हमने, अभी कम में दिखाया,
ग्रासेस?
ग्राफ होता है उसका, एप्पल कम दिखाता है, कम बढ़ाता है, इसीलिए हम डायबिटिक पेशेंट्स को रिकमेंड करते हैं अगर आपको फ्रूट खाना है तो एप्पल खा सकते।
लेकिन जैसे समझो कहते हैं ये अंगूर है, जैसे अंगूर खाने से शुगर बढ़ती है,
वो अगेन वही मैं बता रही हूँ, ऐसे हर व्यक्ति में नहीं होता है, कुछ लोग होते हैं जिनका बढ़ता ही नहीं है, वो उनके बॉडी के ऊपर डिपेंडेंट है। इसीलिए कोई भी खाना किसी भी व्यक्ति के लिए ऐसा रूल नहीं कि ये वाला खाना आपको आ, बढ़ेगा, ये वाला खाना, ऐसा रूल नहीं है, क्योंकि हमने खुद देखा है बहुत सारे पेशेंट्स में उनका एक्टिविटी, मतलब उनका काम करना, मतलब कौ, कौन से फील्ड में काम कर रहे हैं और सेडेंट्री है या ज़्यादा पसीना छूटने वाला काम है, उसमें भी आपका शुगर लेवल, आप भले आम भी खा लो आपको कुछ नहीं होगा अगर आपका काम उतना ज़्यादा है, मेहनती वाला है तो। तो it all depend, एक चीज़ पे डिपेंड नहीं करता है कि आपका शुगर बढ़ रहा है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं शुगर बढ़ाने के लिए।
लेकिन कई कहते हैं जैसे ये बनाना है, कोई कहते हैं बनाना खाने से शुगर बढ़ते हैं, और कोई कहते हैं यदि बनाना यदि सवेरे खाते हैं तो शुगर नहीं बढ़ती।
हम्म बढ़ता है डेफिनेटली, ऐसा कुछ नहीं, बनाना बनाना ही तो है, अंदर जाएगा तो बढ़ेगा ही। शुगर खा, सुबह खाओ या रात को खाओ, वो क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि आप सुबह खाने के बाद काम करते हैं, वो उसमें पच जाता है, और शाम को या रात को खाएंगे तो सो जाएंगे, तो वो कुछ काम नहीं, मतलब ऐसे ही जाके बैठ गया अंदर तो बढ़ेगा। तो उसका कॉन्सेप्ट वो है। तो ये एक ईटिंग प्लेट होता है डायबिटीज़ में, हम ज़्यादातर ये रिकमेंड करते हैं कि आपका जो प्लेट है उसको चार भाग में डिवाइड करें।
जैसे डाइट में जैसे समझो हम लोग भोजन करते हैं, जैसे समझो राइस है, रोटी है, सब्जी दाल है और दही है, तो उसमें मतलब जैसे आप कहते हैं जैसे राइस है और रोटी, वो भी खाने से शुगर बढ़ती है।
हम्म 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 वही मैं बता रही हूँ, आपको ना पोर्शन, आपको कितना ले रहे हैं उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। जैसे कि आपने प्लेट में पूरा चावल ही रखा है, थ्री फोर्थ चावल ही रखा है और एक कटोरा छोटा सा कहीं पर थोड़ा सब्जी रखा है, तो वो शुगर बढ़ेगा ही। लेकिन उसी प्लेट में आपने छोटा सा कटोरी जितना चावल रखा है, एक रोटी रखा है, दाल रखा है, वेजिटेबल्स रखा है, सैलड ज़्यादा रखा है, तो शुगर कंट्रोल में रहेगा। तो डिपेंड्स कि आप उस प्लेट में क्या-क्या चीज़ें रख रहे हो और कितना रख रहे हो, कितनी मात्रा में रख रहे हैं। ठीक है, just five minutes. And free foods में ये आते हैं हमारे सैलड्स, जो खीरा, टमाटर, uh, ये जो चीज़ है फ्री फूड्स, मतलब वो इतना शुगर नहीं बढ़ाते, वो उस, आप उसको ज़्यादा ले सकते हैं।
ये हेल्दी फूड्स। नेक्स्ट एक्सरसाइज में, एक्सरसाइज में वही बहुत सारे वैरायटी ऑफ एक्सरसाइजेस होते हैं। एरोबिक्स जो हमारे मसल्स को टोन करता है, हार्ट को अच्छी तरह से पंपिंग करने में हेल्प करता है। इसमें क्या-क्या आते हैं, हमारा ब्रिस्क वॉक मतलब तेज़ी से चलना, cycling, swimming, cross training, dancing, ये सब एरोबिक्स में आते हैं। रेसिस्टेंस ट्रेनिंग में स्पेशली हमारा एरोबिक्स जो है हमारे हार्ट के लिए बहुत अच्छा है। रेसिस्टेंस ट्रेनिंग हमारे मसल्स के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि हमारा मसल को इम्प्रूव करता है, टोन में रखता है। इसमें क्या-क्या आते हैं, वेट लिफ्टिंग, पुशअप्स, ये सब आते हैं। एंड नेक्स्ट है हमारा फ्लेक्सिबिलिटी, जैसे कि योगासनास, ये हमारे जॉइंट्स को प्रॉपरली रखने में, जॉइंट स्पेस को ठीक रखने में बहुत हेल्प करते हैं। तो इस तरह के अलग-अलग प्रकार के एक्सरसाइजेस हम ऐसा, इसीलिए हम अपने जो डायबिटीज़ कैंप है उसमें हम ये तीनों चीज़ों को अलग-अलग तरीके से अलग-अलग दिन में डिवाइड करके सिखाते हैं ताकि वो जाके वापस अपने घर में ये सब फॉलो कर सके। और रिकमेंडेशंस के हिसाब से एटलीस्ट आपको five days in a week, एक हफ्ते में पाँच दिन कम से कम चलना है and at least forty five minutes per day, इतना तो करना है। अगर आपको लो शुगर की तकलीफ़ है तो पहले कुछ खा के फिर वॉकिंग में चले जाए। अगर किडनी की तकलीफ़ है या आँखों में जो मैंने बोला है ना रेटिना की तकलीफ़, जो खून की नलियाँ फट जाती, अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम्स है तो आप पहले डॉक्टर से संपर्क करें क्योंकि आपको वेट लिफ्टिंग वो सब नहीं करना है, उससे और तकलीफ बढ़ जाती है। बस ये इतना ही है। अगर आपको कुछ और डाउट्स है डायबिटीज़ के बारे में या और कुछ जानकारी जानना चाहते हैं तो आप ग्लोबल हॉस्पिटल आ सकते हैं। हम ग्लोबल हॉस्पिटल में ओपीडी में बैठते हैं सात नंबर में, तो आप भले आ सकते हैं, वहाँ पे आपको फर्दर गाइडेंस दे सकते हैं। और आप हमारे जो हर महीने का रिट्रीट्स होते हैं डायबिटीज़ कैंप चार दिन का, उसमें भी आप भाग ले सकते हैं ताकि आपको और जानकारी मिलेगी इसके बारे में। omshanti.